Hello everyone, welcome to GATE Academy Plus. मैं हूं Venugopal Sharma और मैं आपको पढ़ा रहा हूं strength of material. Last videos में हमने जो हमारा मॉड्यूल नंबर 1 है वो कंप्लीट कर लिया था, ठीक है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं हमारा नया module, that is our module number 2। और इस मॉड्यूल में हम लोग पढ़ने वाले हैं Principal stress and strain के बारे में, जिसको हम लोग कॉम्प्लेक्स स्ट्रेसेस के नाम से भी यूनिवर्सिटीज में जानते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो लेक्चर। तो प्रिंसिपल स्ट्रेस स्ट्रेन अलग से पढ़ने की हमको क्या जरूरत है, क्या नीड है इसकी, ठीक है, और ये किस तरह से सिंपल स्ट्रेस स्ट्रेन के कंसेप्ट से डिफरेंट है। तो यहाँ मैं बताना चाहूँगा जो बेसिक फंडामेंटल है वो सेम है, ठीक है। जो हम सिंपल स्ट्रेस स्ट्रेन में जो हम डेफिनेशंस पढ़े हैं, जो हम लॉजिक्स पढ़े हैं, जो कंसेप्ट पढ़े हैं, ठीक है, वो सभी यहाँ पर वैलिड हैं। अब यहाँ पर क्या होता है ध्यान दीजिए, अगर मैं एक्सिस के अबाउट लोडिंग्स की बात करूं, that is axial loading की बात करूं, तो एक्सियल लोडिंग जो होता है वो तीन तरह का होता है, ठीक है। फर्स्ट is uniaxial, यानी कि मेंबर के किसी एक एक्सिस के अबाउट हम लोग सिर्फ लोडिंग करेंगे और मेजरली ये जो लोडिंग होगी वो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अबाउट की जाएगी। सेकंड टाइप होता है बाई एक्सियल लोडिंग। बाई एक्सियल loading में जो भी मैकेनिकल कंपोनेंट होगा उसके दोनों एक्सिस के अबाउट हम लोग लोडिंग करेंगे, ठीक है। ट्राई एक्सियल लोडिंग में नाम से ही क्लियर है कि तीन जो एक्सिस होंगे, तीनों एक्सिस ऑफ मटेरियल के अबाउट हम लोग यहाँ पर लोडिंग कर रहे होंगे, तो उसको हम ट्राई एक्सियल लोडिंग बोलेंगे, ठीक है। अब बाई यूनिएक्सियल तो हमको समझ आता है कि जैसे मैं किसी वायर को पकड़ के स्ट्रेच करूं लाइक this, तो इस वायर को जब मैं स्ट्रेच कर रहा हूं तो उस केस में मुझे देखने को मिल रहा है कि इसमें यहाँ पर आपको लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस एंड स्ट्रेन देखने को मिल रहे हैं और एक एक्सिस के अबाउट लोडिंग हो रही है। लेकिन बाई एक्सियल लोडिंग मेजरली जब हम लोग first time strength of material पढ़ रहे होते हैं, जब हमारे सेमेस्टर्स में होते हैं, उस समय जनरली हमको क्लियर नहीं हो पाता कि किस कंडीशन में बाई एक्सियल लोडिंग देखने को मिलती है। तो आप सभी ने बलून्स देखे होंगे, ठीक है। बलून में हम देखते हैं, बलून को हम लोग यहाँ पर बलून यूज करने के लिए उसमें हम लोग हवा भरते हैं, कोई गैस भरते हैं, तो बलून का साइज कुछ इस तरीके का दिखता है। अब इसमें आपने नोटिस किया होगा कि इस बलून को फुलाने के लिए इसमें हम लोग हवा भरते हैं, या हम मुंह से हवा भरते हैं या किसी गैस सिलेंडर से इसमें हवा भरते हैं, और ये हवा जो होती है इसमें कुछ प्रेशर होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एक बलून है और ये बलून का एक शेप है, इसके अंदर एक प्रेशराइज्ड एयर भरी हुई है। ये एक एग्जाम्पल हुआ। आगे देखते हैं, घर में सभी हम लोग आज के समय में मोस्टली आपको घरों में दिखेगा कि गैस सिलेंडर हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। एलपीजी गैस सिलेंडर होता है कुछ इस तरीके का।
ठीक है, उस गैस सिलेंडर से हम लोग फ्यूल सप्लाई लेते हैं और उस फ्यूल सप्लाई को बर्न करके हम लोग खाना वगैरह पकाने का काम करते हैं। तो ये गैस सिलेंडर भी हम सभी ने देखा हुआ है। फिर आप लोग अगर कभी किसी शॉप पे गए होंगे, किसी वहाँ पर आप किसी वेल्डिंग शॉप पे गए होंगे तो आपने देखा होगा वेल्डिंग करने के लिए, गैस वेल्डिंग करने के लिए वहाँ पर सिलेंडर्स रखे होते हैं जिसमें डिफरेंट जो फ्यूल्स होते हैं वेल्डिंग के लिए उस सिलेंडर के अंदर भरे हुए होते हैं। आप अगर हॉस्पिटल गए होंगे तो हॉस्पिटल्स में आपने देखा होगा जो मरीज होते हैं उनको ऑक्सीजन सप्लाई करने के लिए, ठीक है, एक ऑक्सीजन का सिलेंडर होता है जो कि कुछ इस तरीके का दिखाई देता है। तो इस तरह के सभी चीज़ों में आप एक चीज़ नोटिस कर रहे होंगे, चाहे बलून हो, चाहे एलपीजी सिलेंडर हो, चाहे ऑक्सीजन सिलेंडर हो, ठीक है, इन सभी में एक चीज़ कॉमन है, सभी के अंदर जो गैस है वो एक पर्टिकुलर प्रेशर पे है। तो अब आप यहाँ पर सिर्फ इसका एक आउटलाइन डायग्राम कंसीडर कीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने तीनों का, बलून्स का, एलपीजी सिलेंडर का और जो ऑक्सीजन सिलेंडर है उसका मैंने आउटलाइन डायग्राम एक यहाँ पर बना दिया। अब इसके अंदर गैस भरी हुई at a certain pressure P, तीनों में गैस भरी हुई at a certain pressure P, और P जो होता है that is pressure, वो हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर, that is surface के नॉर्मल डायरेक्शन में टुवर्ड्स the surface लगता है। तो जो इनका सरफेस आप देख पा रहे हैं, इन सरफेसेस में, इन सभी सरफेस के नॉर्मल डायरेक्शन में ये जो प्रेशर है वो एक्ट कर रहा है, तो जो रिजल्टिंग फोर्स आएगा वो इनके नॉर्मल डायरेक्शन में होगा। अब किसी भी एक एग्जांपल को हम यहाँ पर ले लेते हैं, जैसे कि मैं बलून की बात करता हूँ तो बलून यहाँ पर आप देखेंगे कि सभी पॉसिबल डायरेक्शन में फूलने लग जाएगा। अगर आप गैस सिलेंडर की बात करेंगे तो आप देखेंगे इसमें जब प्रेशर बढ़ेगा तो दो चीजें होंगी, एक तो इसका डायमीटर बढ़ने की कोशिश करेगा, जैसा कि आप यहाँ पर फिगर में देख सकते हैं, जब प्रेशर बढ़ते जाएगा वैसे वैसे ये क्या करेगा, बढ़ता हुआ प्रेशर इस वॉल को पुश करेगा दो डायरेक्शन में। एक आप देख सकते हैं टॉप और बॉटम का सरफेस है, इसके नॉर्मल डायरेक्शन में प्रेशर लग रहा है, ठीक है, और जो साइड वॉल्स है जो कि कर्व्ड सरफेस है सिलेंडर का, उसमें भी आप देख सकते हैं कि प्रेशर लग रहा है, प्रेशर फोर्स लग रहा है। तो ये प्रेशर क्या करेगा, ये करेगा इसके डायमीटर को इंक्रीज, और दूसरा क्या करेगा, इसके साथ साथ इसकी जो लेंथ है सिलेंडर की उसको भी इंक्रीज करेगा। सेम यही फिनोमिना जो ऑक्सीजन का सिलेंडर है उसमें भी आपको देखने को मिलेगा। तो ये मैंने कुछ एग्जाम्पल रखे, इसमें आप देख रहे हो कि मेंबर में जो लोड आ रहा है ड्यू टू प्रेशर वो दो डायरेक्शन में आ रहा है, ठीक है, that is your x direction और वाई डायरेक्शन। अगर आप एक्स वाई कार्टेशियन कोऑर्डिनेट की अगर बात करें तो यहाँ पर आप दोनों डायरेक्शन में देख सकते हैं डिफॉर्मेशन देखने को मिल रहा है, स्ट्रेसेस देखने को मिल रहे हैं। तो अगर मैं यहाँ पर इस सिलेंडर में, फॉर एग्जांपल मैं सिलेंडर लूँ, इस सिलेंडर में एक एलिमेंट ड्रॉ करूं और तो उस एलिमेंट में मैं एनालिसिस करूं तो मुझे देखने को मिलेगा कि एलिमेंट में दो डायरेक्शन में आपको स्ट्रेसेस दिख रहे हैं। जैसे कि आपने प्रीवियसली देखा कि सिलेंडर का लेंथ बढ़ रहा था, साथ साथ सिलेंडर का डायमीटर भी बढ़ रहा था, ठीक है। तो अगर मैं ये एलिमेंट लूंगा तो एक तो इसकी लेंथ बढ़ेगी प्लस इसका जो सरकमफेरेंस है वो बढ़ेगा, that's why इसमें दो डायरेक्शन में स्ट्रेसेस आएंगे। तो इस तरह की लोडिंग देखने को मिलती है हम लोगों को बाई एक्सियल लोडिंग, ठीक है। ये जो लोडिंग है इसको हम बाई एक्सियल लोडिंग कहते हैं। इस तरह के लोड डेली लाइफ में हम लोग फेस करते हैं, ठीक है। मोस्टली हम इनको ऑब्जर्व नहीं करते हैं कि किस तरह की लोडिंग है, तो शायद आज जानने के बाद कि ये जो है बायएक्सियल लोडिंग के एग्जाम्पल्स हैं, शायद आप इसमें इंटरेस्ट लोगे। सो इस तरह की लोडिंग कंडीशंस में आप ध्यान दोगे, जैसा कि मैंने प्रीवियसली भी आपको बताया हुआ है कि अगर मैं कोई यूनिएक्सियल लोडिंग की बात करूं, जैसे कि यहाँ पर मैं बार ले लेता हूं, इसमें दो मैं लोड लगा देता हूं P, ठीक है, टेंसाइल लोड यहाँ पर लगा देता हूं और इसमें अब टेंसाइल स्ट्रेस जनरेट होगा, ठीक है। अगर इसका क्रॉस सेक्शन A है तो क्रॉस सेक्शन A में प्रोड्यूस होने वाला नॉर्मल स्ट्रेस को ही मैं लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस बोलूंगा और उसकी जो वैल्यू होगी that will be sigma is equal to P by A। Now अगर आप यहाँ पर इस बॉडी में, इस बॉडी की जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है उससे थीटा डिग्री पर इंक्लाइन कोई प्लेन काट देंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने थीटा डिग्री पर एक प्लेन काट दिया। अब इस थीटा डिग्री वाले प्लेन पे नॉर्मल डायरेक्शन में और इस प्लेन के टेंजेंशियल डायरेक्शन में हमको P load जो है हमारा उसके दो कंपोनेंट मिलेंगे, that is normal component and tangential component. ये जो दोनों कंपोनेंट है ये एक स्ट्रेस प्रोड्यूस करेंगे। जो नॉर्मल कंपोनेंट ऑफ फोर्स है वो नॉर्मल स्ट्रेस प्रोड्यूस करेगा और जो tangential component of the force है वो एक टेंजेंशियल स्ट्रेस यानी कि शियर स्ट्रेस प्रोड्यूस करेगा। सेम इस एग्जाम्पल को अब हटा देते हैं हम। अब हम एग्जाम्पल लेते हैं बाइएक्सियल लोडिंग का। तो यहाँ पर मैं दोनों एक्सिस के अबाउट स्ट्रेसेस ले लेता हूँ, sigma x and sigma y। यहाँ पर मैंने एक एलिमेंट ले लिया और इसके दोनों एक्सिस के अबाउट मैं यहाँ पर लोडिंग कर देता हूँ। अब यहाँ पर भी जब आप एक प्लेन काटेंगे तो आप देखेंगे कि जो सिग्मा एक्स है इसके कारण अगर कोई फोर्स आता है पी एक्स और सिग्मा वाई जो है उसके कारण कोई फोर्स आता है पी वाई, तो इस प्लेन के about P x and P y का एक नॉर्मल कंपोनेंट आपको मिलेगा। पी एक्स और पी वाई जो फोर्स है उसके नॉर्मल कंपोनेंट्स आपको इस प्लेन के नॉर्मल डायरेक्शन में मिलेंगे एंड इसके जो टेंजेंशियल कंपोनेंट है वो इस प्लेन के टेंजेंशियल डायरेक्शन में मिलेंगे, ठीक है। तो आप यहां पर देख पाओगे कि हमेशा चाहे यूनिएक्सियल लोडिंग हो चाहे बाइएक्सियल लोडिंग हो, साथ ही साथ इसी तरह से आप ट्राइएक्सियल लोडिंग को भी देख सकते हैं। I don't think उसको समझाने की अब जरूरत है, आप अब तक समझ गए होंगे कि अगर नंबर ऑफ डायरेक्शन में लोडिंग लग रही है तो किसी एक ऑब्लिक प्लेन में हमेशा उसके नॉर्मल डायरेक्शन में और उसके टेंजेंशियल डायरेक्शन में हमेशा हमको फोर्सेस मिलते हैं, जिसके कारण उस ऑब्लिक प्लेन में normal stresses and shear stresses generate होते हैं, ठीक है। तो हम ये जो सब्जेक्ट है हमारा, ये जो मॉड्यूल है हमारा, इनमें हम इसी स्ट्रेसेस के बारे में पढ़ते हैं, that is the normal stress on oblique plane and the shear stress on oblique plane. तो हमने देखा कि किस तरह से किसी ऑब्लिक प्लेन पर आपको नॉर्मल स्ट्रेस भी मिलता है और आपको शियर स्ट्रेस भी मिलता है। तो यहां से हमने देखा कि किस तरह से बाइएक्सियल लोडिंग के हम एग्जांपल्स डेली लाइफ में देख सकते हैं। मैंने आपको बलून्स का, गैस का एग्जांपल दिया। ये सेपरेट एक सब्जेक्ट है हमारे पास, एक टॉपिक है हमारे पास, that is thin cylindrical pressure vessels. उसमें हम लोग ये सब चीजें पढ़ने वाले हैं। तो I hope आपको एक आइडिया हुआ होगा उन सभी चीजों का, और साथ ही साथ ये भी समझ आया होगा कि किस तरह से ये जो हमारा मॉड्यूल 2 है that is principal stress and strain, वो हर जगह काम आएगा। ये बहुत ही वर्सेटाइल टॉपिक है, आगे के टॉपिक्स में भी इसका बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट होता है, खासकर जो थ्योरी ऑफ फेलियर का टॉपिक होता है उसमें इसके इंपॉर्टेंस होते हैं। यहाँ पर जो कंबाइंड बेंडिंग एंड टॉर्शन का प्रॉब्लम होगा उसमें यहाँ पर इसके आपको इन्वॉल्वमेंट दिखेगी।
ठीक है। इस तरह के जहां भी आपको नंबर ऑफ डायरेक्शंस में लोड आ जाएंगे किसी एक डायरेक्शन के अलावा भी, वहां पर आपको Principal stress strain का जो कंसेप्ट है इस मॉड्यूल में पढ़े गए जो फॉर्मूले हैं वो बहुत हेल्प करेंगे। तो अब हम देखते हैं Principal stress and strain के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर Principal stress and strain को समझने के पहले मैं यहाँ पर एक एलिमेंट कंसिडर करता हूँ कोई, ठीक है, जिसके एक्स डायरेक्शन में स्ट्रेस लग रहा है सिग्मा एक्स और जिसके वाई डायरेक्शन में स्ट्रेस लग रहा है sigma y. Now stress sigma x के करस्पॉन्डिंग जो लोड है that is P x and stress sigma y के करस्पॉन्डिंग जो लोड है that is P y. Okay, now यहां पर मैं एक ऑब्लिक प्लेन ले लेता हूं। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने एक ऑब्लिक प्लेन ले लिया। अब इस ऑब्लिक प्लेन का लोकेशन कैसे डिफाइन करेंगे, तो इस मॉड्यूल में जो मैं कन्वेंशन फॉलो करने वाला हूं वो आप यहां पर नोट करते जाइए। ये सारे कन्वेंशन जब तक आपके क्लियर नहीं होंगे तब तक आपको हर न्यूमेरिकल में गलत आंसर मिलेंगे। आपको जो डिफरेंट ऑफ अप्रोचेस हम यहाँ पढ़ने वाले हैं, ग्राफिकल अप्रोच और एनालिटिकल अप्रोच, उनके आंसर्स हमेशा आपको डिफरेंट मिलेंगे। तो आपको जो कन्वेंशन बता रहा हूँ वो आपको फॉलो करने हैं, ठीक है। तब आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी किसी भी यूनिवर्सिटी का, किसी भी टेक्स्ट बुक का, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का कोई भी क्वेश्चन, किसी भी लेवल का क्वेश्चन जो मैं आपको कंसेप्ट बताने वाला हूं उससे 110% सॉल्व होंगे without any failure, without any error. Okay, so note down करते जाइए। यहां पर अब जो वर्टिकल प्लेन होंगे, कभी भी आप देख सकते हैं इस स्क्वायर एलिमेंट में दो वर्टिकल प्लेन है, आप देख सकते हैं वर्टिकल साइड इसके, ठीक है, और यहाँ पर दो हॉरिजॉन्टल प्लेन है। तो जो इसके वर्टिकल प्लेन्स आपको दिख रहे हैं, मैं इसमें जो वर्टिकल प्लेन है उसको मानूंगा अपना रेफरेंस प्लेन, ठीक है। और मोस्टली मैं यहाँ पर जो राइट साइड का आपको वर्टिकल प्लेन दिख रहा है मैं उसको जनरली यहाँ पर अपना रेफरेंस प्लेन मानूंगा। इन केस किसी क्वेश्चन में अगर ऐसे कोई डायग्राम दिया है तो मैं चाहूं तो उस केस में लेफ्ट वर्ड वाला जो हमारा वर्टिकल प्लेन है उसको भी एज अ रेफरेंस प्लेन ले सकता हूं, ठीक है। सो ये हमारा रेफरेंस प्लेन हो गया। सो now ये जो रेफरेंस प्लेन है हमारा, रेफरेंस प्लेन से जो ऑब्लिक प्लेन है वो थीटा डिग्री क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मौजूद है, देख सकते हैं आप। अब इस थीटा क्लॉकवाइज कैसे है, तो आप पहले क्या कीजिए, जो एलिमेंट है उसको वर्टिकल पोजीशन में कीजिए, then उसको आप क्लॉकवाइज सेंस में रोटेट कीजिए तो आपको एंगल थीटा दिखेगा। ये थीटा आप देखेंगे कि मैंने वर्टिकल से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करके लाया है, that's why इसको मैं, इस थीटा को मैं क्लॉकवाइज बोलूंगा। इसके उलट हम चाहते तो काउंटर क्लॉकवाइज भी यहां पर ले सकते थे, ठीक है। नाउ इस एलिमेंट पे जो हमारे लोड्स आ रहे हैं Px and Py, इसको मैं इस प्लेन के अबाउट, जो मैंने ऑब्लिक प्लेन काटा है उस प्लेन के अबाउट रिजॉल्व करूंगा तो दो डायरेक्शंस में, यानी कि इस प्लेन के टेंजेंशियल और इस प्लेन के नॉर्मल डायरेक्शन में मुझे कंपोनेंट ऑफ फोर्सेस मिलेंगे, ठीक है। That is Pn and PT। Pn is the normal force and PT is the tangential force. PT को मैं यहां पर V से डिनोट भी कर सकता हूं, V का मतलब होता है shear force, ठीक है। So PT that is the टेंजेंशियल फोर्स, उसको मैं V denote कर दिया और यहाँ पर मैंने नॉर्मल फोर्स PN ले लिया। अब ये जो ऑब्लिक प्लेन का जो एरिया है, इस एरिया के करस्पॉन्डिंग अगर मैं चाहूँ तो स्ट्रेसेस कैलकुलेट कर सकता हूँ। तो let us से जो ऑब्लिक प्लेन का एरिया है that is A is the area of oblique plane. Then यहाँ पर मैं स्ट्रेस निकाल पाऊंगा sigma n is equal to P n by A and tau that is shear stress is equal to V by A। तो मैं यहाँ पर देख सकता हूँ कि थीटा डिग्री पे मौजूद इस ऑब्लिक प्लेन पर मुझे नॉर्मल डायरेक्शन में normal stress sigma n and tangential direction में shear stress मिल रहा है। तो जैसा कि मैंने बताया आपको कि चाहे लोडिंग कंडीशन कोई भी हो, यूनिएक्सियल हो, बाई एक्सियल हो, ट्राई एक्सियल हो, किसी भी ऑब्लिक प्लेन पर अगर आप फोर्सेस को रिजॉल्व करोगे तो आपको उस प्लेन के नॉर्मल डायरेक्शन में एंड टेंजेंशियल डायरेक्शन में स्ट्रेसेस देखने को मिलेंगे, जिसको हम normal stress and shear stress के नाम से जानते हैं। तो अब समझते हैं कि यहां से प्रिंसिपल स्ट्रेस कैसे डिफाइन किया जाएगा, ये मैं क्यों बताया आपको। अब आप देखेंगे कि थीटा की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू पे मुझे जो कंपोनेंट मिलने वाला है P N and V, इसकी वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट होगी। थीटा की अलग अलग वैल्यू पे जो ऑब्लिक प्लेन है उसका एरिया अलग अलग आएगा, उस पे मिलने वाले स्ट्रेसेस की वैल्यू अलग अलग होगी। तो थीटा की एक वैल्यू होगी, यानी कि एक ऑब्लिक प्लेन होगा। ऑब्लिक प्लेन की लोकेशन को हम लोग यहाँ पर थीटा से डिफाइन करते हैं और थीटा जो है वो हमारे रेफरेंस प्लेन से नापा जाता है, ठीक है। तो एक ऑब्लिक प्लेन होगा जिस प्लेन पर ये जो शियर स्ट्रेस है, शियर स्ट्रेस की वैल्यू एट ऑब्लिक प्लेन जीरो होगी। So such oblique plane is known as principal plane. तो ऐसा प्लेन जिस पर शियर स्ट्रेस की वैल्यू जीरो होती है, ऐसे प्लेन को कहते हैं हम लोग प्रिंसिपल प्लेन, ठीक है। अब यहां पर हम जानते हैं कि जो हमने लोडिंग ली है बाई एक्सियल लोडिंग ली है, ठीक है। तो ऐसे केसेस में बाई एक्सियल लोडिंग के केस में जो आपके प्रिंसिपल प्लेन्स होंगे उनकी संख्या दो होगी, two mutually perpendicular principal planes होंगे, ठीक है। इसका प्रूफ हम आगे देख लेंगे, आगे की वीडियोस में इसको हम कवर करेंगे कि किस तरह से दो प्रिंसिपल प्लेन होते हैं, ये आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। सो दो प्रिंसिपल प्लेन होते हैं म्यूचुअली परपेंडिकुलर। तो आपको समझ आ गया होगा कि प्रिंसिपल प्लेन क्या होता है। प्रिंसिपल प्लेन उस प्लेन को कहते हैं जिसपे शियर स्ट्रेस की वैल्यू जीरो होती है। ओके, now principal plane जो है, जो आप देख सकते हैं यहाँ पर, प्रिंसिपल प्लेन की लोकेशन को मैं हमेशा रेफरेंस प्लेन से बताऊंगा और इसके लिए जो थीटा की वैल्यू होगी उसको मैं थीटा पी से डिनोट करूंगा। So theta P is the location of principal plane with respect to our reference plane. Okay, now इस प्रिंसिपल प्लेन पे नॉर्मल डायरेक्शन में जो मुझे स्ट्रेस मिलेगा, that is the normal stress acting on the principal plane is known as the principal stress, ठीक है।
ध्यान से पढ़िए, that the normal stress acting on the principal plane is known as the principal stress. तो Principal stress कुछ और नहीं, नॉर्मल स्ट्रेस की ही एक वैल्यू है जो कि प्रिंसिपल प्लेन पे एक्ट कर रही है। अब Principal stress दो टाइप के होंगे क्योंकि प्रिंसिपल प्लेन भी दो टाइप के होते हैं, ठीक है, दोनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर होते हैं। अब प्रिंसिपल प्लेन दो टाइप के कैसे होंगे? जिस प्रिंसिपल प्लेन पे नॉर्मल स्ट्रेस की वैल्यू हाईएस्ट होगी, ग्रेटेस्ट होगी, उसको मैं बोलूंगा major principal plane. Major principal plane पे सिग्मा एन की वैल्यू हाईएस्ट होती है। Then जो इसके म्यूचुअली परपेंडिकुलर दूसरा प्लेन है उसको मैं बोलूंगा माइनर प्रिंसिपल प्लेन, क्योंकि उस प्रिंसिपल प्लेन पे सिग्मा एन की जो वैल्यू होगी वो मिनिमम होगी। तो यहां पर दो प्रिंसिपल प्लेन मिलेंगे, ठीक, और इनके करस्पॉन्डिंग जो maximum value of sigma n and minimum value of sigma n मिल रहा है मुझे मेजर प्रिंसिपल प्लेन और माइनर प्रिंसिपल प्लेन में, इन्हीं वैल्यू को मैं प्रिंसिपल स्ट्रेसेस के नाम से जानूंगा। जो बड़ी वैल्यू है सिग्मा एन की on the major principal plane, that is known as major principal stress, and the minimum value of the normal stress on the minor principal plane is known as minor principal stress, ठीक है। सो Principal stress भी यहाँ पर आपके दो टाइप के हो गए, पहला मेजर Principal stress, दूसरा माइनर Principal स्ट्रेस। जो माइनर Principal स्ट्रेस है that acts on minor principal plane and जो मेजर Principal स्ट्रेस है that acts on the major principal plane. तो I think आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा major principal stress and minor principal stress का, ठीक। तो आज की इस वीडियो में मेजरली हमने पढ़ा है प्रिंसिपल स्ट्रेसेस के बारे में and complex state of stress actually में क्या होता है उसके बारे में हमने समझा। हमने डायरेक्ट स्ट्रेसेस के बारे में देखा, हमने इनडायरेक्ट स्ट्रेसेस के बारे में भी देख लिया है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग किसी ऑब्लिक प्लेन पर किस तरह से हम लोग नॉर्मल स्ट्रेसेस निकाल सकते हैं, शियर स्ट्रेसेस निकाल सकते हैं, किस तरह से हम कैलकुलेट करेंगे कि प्रिंसिपल प्लेन की लोकेशन क्या है, ठीक है, एंड डिफरेंट जो कंसेप्ट है इस मॉड्यूल के वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और साथ ही साथ हम फिर देखेंगे जब एक बार हम स्ट्रेसेस निकालना सीख जाएंगे कि अलग अलग प्लेन्स पे किस तरह से स्ट्रेसेस निकाले जाते हैं, उसके बाद हम डिफरेंट डिफरेंट प्लेन्स पे स्ट्रेन्स निकालना सीखेंगे, हम प्रिंसिपल स्ट्रेन निकालना सीखेंगे, स्ट्रेन रॉसेट पढ़ेंगे। तो आगे बहुत सारे टॉपिक्स हैं हमारे पास, हम लोग देखेंगे कि मोहर सर्कल क्या होता है। इस कंसेप्ट को समझने के लिए, इस कंसेप्ट को सॉल्व करने के लिए, न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने के लिए मोहर सर्कल का जो मेथड है बहुत वर्सेटाइल होता है, उसके बारे में हम लोग देखेंगे। सो I hope आप लोग नेक्स्ट वीडियो के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होंगे, ठीक है। अगर आपको आज के टॉपिक से कोई भी डाउट है आप बेझिझक नीचे कमेंट बॉक्स पे अपने डाउट्स डाल सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और नीचे बने बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि हमारे लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। मेरे और मेरे gate academy plus team की तरफ से आप सभी को thank you.